नमस्कार दोस्तों, मैं Dr S P Dey, मेरा channel health healing and homeopathy में फिर से एक बार आप लोगों का स्वागत है। आज हम लोग बात करेंगे खास करके anxiety disorder, बार बार पैनिक अटैक जिनमें होता है उन लोगों के लिए एक Homeopathy combination जो लगातार आप लोग बहुत दिन तक यूज़ कर सकते हैं और जिसको यूज़ करने पर आप लोगों का एंग्जाइटी लेवल कम रहेगा। पैनिक अटैक जो बार बार होता है आपके साथ, कईयों को तो हर रोज़ हो रहा है, ऐसे जितने भी पेशेंट्स हैं उन लोगों को बहुत ही लाभ मिलेगा। तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, कोई भी पॉइंट आपको छूट ना जाए। Panic attack, anxiety disorder, depression, किसी भी तरह का डर का जितने भी पेशेंट्स हैं सबके लिए ये वीडियो बहुत ही लाभदायक होने जा रहा है। तो दो, दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों पहले आप लोगों को ये जानना है कि panic attack and anxiety disorder या सोशल फोबिया बोलिए, सोशल एंग्जाइटी बोलिए, एंग्जाइटी का कोई भी नाम आप लोग ले लीजिए, एक बेसिक चीज सबके लिए कॉमन होता है, वो है डर। पहले तो मैं आप लोगों को रिक्वेस्ट करूंगा को जो भी ऐसे पेशेंट्स हैं जो भी बार बार रिकरेंट पैनिक अटैक्स के शिकार हो चुके हैं, जो भी बार बार anxiety, phobia, fear, anxiety, stress fright ये सब के शिकार हो चुके हैं, अपना डर का कारण आप खुद से निकालें। क्या होता है, एक डर हम लोगों में बैठ जाता है तो उस डर से हम लोग निकल नहीं पाते। इसके ऊपर मेरे चैनल पे बहुत सारे वीडियो है, एक प्लेलिस्ट भरा पड़ा है हील your mind बोल के, उसमें आप जाइए। पैनिक अटैक के ऊपर एक्यूट स्टेज में आप पैनिक अटैक को जब ज़्यादा पैनिक हो जाता है, इंसान बहुत ज़्यादा रेस्टलेस हो जाता है, तब उसको कैसे control कीजिएगा, इसके ऊपर मेरा एक वीडियो है, क्या टिप्स है उसमें आप देखिए ज़रूर। Homeopathy medicine for anxiety, fear and panic attack बोल के ऑलरेडी एक वीडियो मेरे चैनल पे है, उसको भी आप देखिए। और जो भी medicine मैं मदर टिंचर्स का एक combination, बहुत ही अच्छा लाभदायक एक combination मैं बताने जा रहा हूँ, उसको आप एज ए जनरल टॉनिक आप ले सकते हैं। जैसे बहुत सारे पेशेंट्स हम लोगों को बोलते हैं कि मैं तो एक नार्व का medicine या साइक्रियाटिक medicine हर रोज़ लेता हूँ, तो ऐसे ही आप इस जो अगर आपको एंग्जाइटी है, एंग्जाइटी के कारण कभी कुछ हुआ था और आप फील कर रहे हैं कि मुझको डर लगता है, डर के कारण मुझको ये हो रहा है, और पैनिक अटैक तो आप लोग समझते ही हैं, जिसका पैनिक अटैक आ जाता है रेस्टलेसनेस हो जाता है, बहुत ज़्यादा पैल्पिटेशन, जी मचलना, जी धरफड़ करना जिसको हम लोग बोलते हैं, स्वेटिंग होना और बहुत ज़्यादा बेचैनी होना, ऐसा जो कंडीशंस जिनके बार बार पेशेंट्स का होते हैं, उनको आप ये medicine दे सकते हैं, आप खुद भी ले सकते हैं अगर आप पेशेंट हैं तो। लेकिन फिर फिर से एक बार मैं हर वीडियो में रिक्वेस्ट करता हूं, अगर आप बहुत दिनों से ऐसे ही पेशेंट हैं जिस जिनका बार बार पैनिक अटैक हो रहा है, बार बार आपका anxiety disorder हो रहा है, या आपको anxiety disorder या पैनिक अटैक से मूड स्विंग के कारण आपका डिप्रेशन आ रहा है, तब आप ज़रूर एक अच्छा इंस्टीट्यूशनली क्वालिफाइड Homeopathy डॉक्टर या साइक्रियाटिस्ट या नियरेस्ट जो भी आपके फैमिली फिजिशियन है उनका कंसल्ट कर लीजिएगा। दोस्तों, ये तो एक बात सही है कि कोई भी medicine डर को 100% ख़त्म कर नहीं सकता, लेकिन आपको लाइफस्टाइल चेंजेस करके मोटिवेशनल वीडियोस, मोटिवेशनल किताबें, मोटिवेशनल थिंग्स आपको देख के, पढ़ के, खुद का सेल्फ काउंसलिंग करके, या अगर ज़रूरत पड़े तो आप साइकोलॉजिकल काउंसलर के पास भी जा सकते हैं। लेकिन मैं खुद का काउंसलिंग, सेल्फ काउंसलिंग में बिलीव करता हूं। मेरे जितने भी पेशेंट्स हैं मैं हर सबको उनको बोलता हूं कि आप खुद का काउंसलिंग खुद कीजिए। आज इंटरनेट का एज है, आप देख सकते हैं यूट्यूब में बहुत सारे self counselling videos, motivational videos अच्छा अच्छा हर भाषा में उपलब्ध है, आप उसको देख सकते हैं। एक खुद को थोड़ा सा टाइम दीजिए, एक टाइम देने के बाद आप जब समझ जाएंगे कि इस कारण के लिए मुझको पैनिक अटैक हो रहा था या एंग्जाइटी बहुत ज़्यादा फोबिया हो रहा था, ये कोई कारण नहीं, इसको दूर करना बहुत ही ईजी है, तब आप इसको ठीक कर सकेंगे। लेकिन अगर severe symptom of anxiety disorder या पैनिक अटैक आप में है, जैसे सुइसाइडल टेंडेंसी, या आप कहीं से सर चक्कर खा के गिर जाते हैं, या बहुत ही ज़्यादा आपका जी धड़फड़ करता है, जैसे सांस लेने में दिक्कत हो जाता है, ऑक्सीजन लेवल बॉडी में बॉडी में कम हो जाता है, ब्लड प्रेशर बहुत फ्लक्चुएट करता है, ये सब फिजिकल सिम्टम्स अगर आप में है तो आप ज़रूर किसी इंस्टीट्यूशनली क्वालिफाइड अच्छा BHMS या MD homeopathy doctor को के पास जाइएगा, कंसल्ट में रहिएगा उनके, या फैमिली फिजिशियन या साइकियाट्रिक के पास भी आप जा सकते हैं। और जो medicine मैं बताने जा रहा हूँ, इस medicine को लेने के बाद आपका जितना भी स्ट्रेस रिलेटेड ऐसे सिम्टम्स है और एंग्जाइटी है, फोबिया है, पैनिक्स है, उसका रिकरेंसी कम होने लगेगा। और उसके साथ आप दूसरे भी कंसल्ट करके कोई भी medicine ले रहे हैं, हाँ जो एलोपैथिक एंटी डिप्रेसेंट वगैरह ले रहे हैं या कोई भी एंग्जियोलाइटिक medicine या साइकियाट्रिक medicine ले रहे हैं, वो अपने डॉक्टर से या मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो व्हाट्सअप नंबर दिया हुआ है उसमें आप व्हाट्सअप करके मेरे साथ कंसल्ट करके ये medicine ले सकते हैं, अपने डॉक्टर से भी कंसल्ट करके ये medicine ले ले सकते हैं। सबसे पहला medicine जो है वो है Damiana, Damiana mother tincture. दोस्तों, हम सबको ही जानते हैं कि Homeopathy में Damiana एक एफोडिसियाक मतलब मेल का सेक्सुअल ऑर्गन स्टिमुलेट करने के लिए यूज़ होता था सालों से, लेकिन रिसेंट जो भी स्टडीज़ है, क्योंकि मदर टिंचर्स जो है Homeopathy में, इसका भी एकदम माइक्रोबियल लेवल पे लैब में स्टडी होता है। तो डॉक्टर विल्मर स्वाबे जर्मनी का एक टीम ने रिसेंटली देखा है कि दामियाना एंग्जियोलाइटिक है, अगर लगातार दामियाना लेता रहा कोई तो उसमें आपका एंग्जाइटी का जो प्रॉब्लम है वो कम होने लगेगा। उसके बाद का दो जो medicine नेक्स्ट है जिनसेंग। दोस्तों जिनसेंग एक ऐसा medicine है जो आपका सेरिब्रल सर्कुलेशन को एक्टिव करता है, जो आपका fear का प्रॉब्लम है, जो आपका डर लगा रहता है, डर होने का जितना भी हार्मोनल इम्बैलेंस है, जो पैनिक साइकिल के अंदर इंसान के चलता रहता है, उसको ब्लॉक करने में और उसको ठीक करने में ये जिनसेंग बहुत ही लाभदायक देखा गया है रिसर्च में। तो आप Ginseng mother tincture नोट कर लीजिएगा, नंबर टू पे है। नंबर थ्री पे है Ginko biloba. खास करके आपका सेरिब्रल जो है, ब्रेन का जो सेरिब्रल ब्लड सर्कुलेशन, जिसका ब्रेन ब्रेन का या मस्तिष्क का जो ब्लड सर्कुलेशन है उसको इंप्रूव करने के लिए Ginko biloba एक बहुत ही लाभदायक medicine है Homeopathy में। इसको हम लोग आफ्टर स्ट्रोक सारा जिंदगी के लिए हम लोग यूज़ करते हैं, जाते फिर से स्ट्रोक का चांसेस बहुत ही कम हो जाए और एकदम ही नेचुरल है, अच्छा क्वालिटी का मदर टिंचर आप परचेस कर सकते हैं। और लास्ट में एक एकदम ही नया मदर टिंचर है, मैंने पहले भी अपने वीडियो में बताया है, Eschscholzia californica. Eschscholzia californica एक सेडेटिव ड्रग है जिसको खाने से आपका सेडेशन हो जाता है, लेकिन ये केमिकल नहीं है, इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है और ये नारकोटिक नहीं है। मतलब जैसे बहुत सारे केमिकल ड्रग्स या एलोपैथिक ड्रग्स, साइक्रेटिक जो होते हैं, वो हम लोग खाने के बाद ड्राइव नहीं कर सकते, उसको खाने के बाद हम लोग कहीं पे छत पे या ऐसा कोई अकेले कहीं पे जाने का मना ही होता है, बहुत सारे ऐसे इंस्ट्रक्शन दिए होते हैं डॉक्टर साइक्रेटिस्ट लोगों का। लेकिन आप ये Eschscholzia californica का, का इतना ही अच्छा एक रू आपका काम होता है कि उसमें आपको कोई भी सेडेशन का ज़रूरत, सेडेशन तो आपका हो जाता है लेकिन कोई भी साइड इफेक्ट या इंस्ट्रक्शन आपका ज़रूरत नहीं पड़ता है। तो जो दोस्तों मैंने जो चार मदर टिंचर बताया, जितने भी पैनिक अटैक बार बार होने वाले, एंग्जाइटी, fear हर रोज़ लगा रहने वाले या माइल्ड डिप्रेशन के पेशेंट है, आप लोग ये चार मदर मदर टिंचर का थर्टी एम एल का शीशी आप खरीद सकते हैं कि विल्मर सोबे इंडिया या डॉक्टर रे को एक जर्मनी या एस बी एल, ये सब अच्छा कंपनी का आप खरीद सकते हैं। थर्टी एम एल का शीशी आप ऑनलाइन में भी ऑर्डर दे के ला, ला सकते हैं। फिर से मैं एक बार रिपीट कर दूंगा, Damiana mother tincture, ginseng mother tincture, Ginko biloba mother tincture and Eschscholzia california mother tincture. ये चार मदर टिंचर को थर्टी थर्टी एम एल आप मिक्स कर दीजिएगा एक 200 के शीशी में। 200 का कांच का शीशी होने से और अच्छा है, अगर नहीं होता है तो प्लास्टिक का शीशी भी चलेगा। घर में रहा शीशी को अच्छा से साबुन पानी में, हॉट वाटर में अगर आप बॉईल करके लेते हैं, ठंडा करके, वो भी चलेगा। उस जो शीशी में आप ये थर्टी एम एल का चार जो medicine आप मिक्स कर दीजिएगा, फिर जाके वो 120 एम एल का जो सॉल्यूशन बनेगा, जो मदर टिंचर का combination बनेगा, इसको आपको दिन में स्टार्टिंग में लेना है 15 बूंद करके दो चम्मच गर्म पानी में three times daily after food, खाने के 2-4 मिनट बाद लीजिए। अगर आप वर्किंग है, सुबह शाम आप ऑफिस में जाते हैं तो आप सुबह 20 बूंद खाने के बाद ले लीजिए, रात को डिनर के बाद 20 बूंद खाने के बाद लीजिए। जब भी लीजिएगा दो चम्मच गर्म पानी में, गुनगुने गर्म पानी में आप लीजिएगा। और जो घर में रहते हैं 15 बूंद करके दिन में 3 टाइम खाने के बाद जरूर लीजिएगा। इसके बाद ये medicine आपको कितना दिन तक कंटिन्यू करना है, ये medicine आपको लगातार 3 महीने आप कंटिन्यू कर सकते हैं। फिर से एक बार बोल दूंगा, अगर आप ऑलरेडी साइक्रियाटिक कुछ एलोपैथिक ड्रग्स में है या Homeopathy या आयुर्वेदिक किसी को अपना साइक्रियाटिक प्रॉब्लम में दिखा दिखा रहे हैं तो उनसे कंसल्ट कर सकते हैं, या मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो व्हाट्सअप नंबर है उसमें मुझसे बात करके आप ये medicine ले सकते हैं। और अगर आप ये medicine 3 महीने तक कंटिन्यू करते हैं तो आपका प्रॉब्लम बहुत हद तक कम हो जाएगा। उसके बाद आप एक गैप दे दीजिएगा, क्योंकि मैं नहीं चाहता हूं कोई भी medicine से आपका एंजाइटी ठीक हो। medicine खाली आपके सपोर्ट के लिए है, जो आपको थोड़ा सा रिलीफ रहेगा। ड्यूरिंग ये 3 महीने में आप खुद का सेल्फ काउंसलिंग, खुद का सेल्फ मोटिवेशन, खुद का सेल्फ पावर जो है उसको जागरूक करके आप कॉम्प्लीटली पैनिक साइकिल से निकलने का कोशिश कीजिएगा। इसके साथ दो इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको शेयर करना चाहूँगा। मैंने पहले भी अपने वीडियो में बार बार बोला है, अगर आपको पैनिक के कारण ब्लड प्रेशर बढ़ने का प्रॉब्लम है तो आप राउल्फिया मदर टिंचर 10 बूंद करके दिन में 2 बार खाने के बाद अलग से लीजिएगा। और अगर आपको नींद ना आने का प्रॉब्लम है कि एंजाइटी के कारण मुझको नींद नहीं आता है, तो जो combination 4 मदर टिंचर का मैंने बताया, इसके साथ आप और एक medicine ऐड कर दीजिएगा। combination में नहीं, रात में सोने से पहले जस्ट बिफोर स्लीप, खाने के बाद नहीं, जब खाने के बाद बात कुछ बातचीत करके फैमिली मेम्बर से या कुछ भी काम करके आप सोने जाते हैं, जस्ट 5 और 10 मिनट बिफोर स्लीप आप लीजिएगा passiflora mother tincture 20 drops in lukewarm water, थोड़ा सा गर्म गुनगुने पानी में पैसिफ्लोरा मदर टिंचर आप लीजिएगा, इससे आपका नींद अच्छा हो जाएगा। तो ब्लड प्रेशर अगर ज़्यादा है तो दिन में 2 बार 10-10 बूंद सुबह खाने के बाद, रात को खाने के बाद राउल्फिया। और अगर आपका नींद ना आने का प्रॉब्लम है तो आपको पैसिफ्लोरा मदर टिंचर रात में लेना है। तो ये टोटल रहा जो आप घर में कर सकते हैं विदाउट एनी साइड इफेक्ट। फिर भी अगर कोई क्वेश्चंस आप लोगों के मन में है रिगार्डिंग दिस medicine या और कोई आप जानना चाहते हैं टॉपिक के इस टाइप का बीमारी का Homeopathy में क्या इलाज है, क्या medicine है, तो मेरे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिएगा। अगर दोस्तों इस वीडियो को अच्छा लगा है तो अपने दोस्तों के साथ अपने सोशल मीडिया लिंक पे, फेसबुक में, ट्विटर में या व्हाट्सएप में शेयर करना मत भूलिएगा। और अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को प्रेस करना मत भूलिएगा। नमस्कार दोस्तों।